हेलो स्टुडेंट वेल्कम तो मैं चैनल परफेक्ट मैस सोलूशन आज हम ठीट्नोमेट्री का थाड़ पार्ट देखते हैं रेश्योज और टीट्नोमेट्री पेसिफिक एंगल्स पेसिफिक एंगल्स इस चाप्टर में अपने को जिरो टो नाइनटी एंगल की स्टेडि करन तो इसको बनाएंगे इस टेबल को कैसे बनाया जाता है इसको अबन स्टेडी करते हैं तो मैं कुछ ले रहा हूँ जी रो वन तू थ्री और फोर पर इसको फोर से डिवाइट कर दो यह फोर से डिवाइट कर दे के बाद इसका लेना है अंडर लेना है तो इसका अंडर लोगे इसका बीव एंडर रूट सारे बैल बन चैए हैं और यहां पे बन जाएगा रूट थी रॉट और यह हो जाएगा इसको स्ववाथ करने के बाद आपको क्या वेल्व मिनी सबसे पहले आपने लीआ जिरो वन टू थी पॉर एना तो 01234 उसके बाद उसको प्षूर से डिवाइड कर दिया जो वेलिव मिलती है उसका स्ट्वैर रूट लिया है थे अनदे रूट तो 0 upon 4, under root 0 upon 4 is equal to 0, under root 1 upon 4 is equal to 1 upon 2, under root 2 upon 4, 2 से 4 को divide किया तो 1 upon 2, 1 का square root 1 हो किया, under root 2 as it is, then under root 3 as it is, under root 4 is equal to 2, 4 4 cancel, 1 under root 1 is equal to 1, तो यहाँ पर angle लेते हैं, अपन 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree and 90 degree, what is degree, degree is the unit of angle, तो जो value मिली है, ओ साइन के table में as it is put करना है, यह 0, then 1 by 2, then 1 by under root 2, अंडर रूट 3 by 2 and 1, यह वो क्या एक पार्ट, लब साइन 0 is equal to 0, साइन 30 is equal to what, 1 by 2, साइन 45 is equal to 1 by, अंडर रूट 2, साइन 60 is equal to root 3 by 2 and साइन 90 is equal to 1, इसका reverse करना है, ओ वेर्यू इदा से स्टार्ट करोगे, तो cost की वेर्यू मिल देगी, यह आपे क्या था, 1, यह वेल्यू यहाँ पर पूट कर देदे अपन, cost के 0 एंगल में, अब यह सारी वेल्यू इदा से लिखना स्टार्ट कर दो, तो under root 3 upon 2, 1 by root 2 as it is, then 1 by 2 और 0, यह हो जाएगा, cost, cost के सभी एंगल की values, cost 0 is equal to 1, then cost 30 is equal to root 3 by 2, cost 45 is equal to 1 by root 2, cost 60 is equal to 1 by 2, and cost 90 is equal to 0, अब 10 का अपने formula देखा था, 10 is equal to what, sin theta upon cost theta, अपने prove क्या है, पहले वीडियो में अब यह सब upload किया है, कि 10 theta is equal to sin theta upon cost theta, अब मुझे क्या किसका find करना है, 10 का find करना है, 10 का कैसा करूँगा, मैं इन दोनों का ratio लूँगा, इन दोनों का divide करो, तो 1 upon 0 upon 1, 0 हो जाएगा, इसको अगर divide करते हो, तो यह 1 by root 3 हो जाएगा, यह दोनों डिवाइड करोगे, तो 1 बन जाएगा, यह 2 2 divide हो जाएगा, अंडर root 3, और यह infinity हो गया, अब आपको कॉट का कोई अलग से करना है क्या, divide करके देखना है क्या, कॉट करना है, कॉट का फर्मूल आपने को मालुम है, इस इक वाइट वाट कॉस्ट थीटा अपॉन साइन थीटा पर अपने ओक करते नहीं बैटेंगे अब क्या करेंगे इधर की वेडियोज यहां से स्टार्ट कर देते हैं इनफिनिटी दिन अपॉन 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 थीटा तो सेख को क्या करते हैं इसकी इसका इनवर्स कर देते हैं इसका उल्टा तो वन अपॉन वन यह मिल झेगा इसका इनवर्स के मिलेगा तू बाई रूट जो औके इसका इनवर्स करो पर तू और इसका इनवर्स कर के तो इंफिनिटी अ अब सब्सक्ना उसिप्सरी थीटा क्या है रोगे इधर से decision flam यह infinity two under root two as it is two by root three और यह one हो जाएगा तो इस प्रकार आप टेबल बना सकते हो यह टेबल बनाने का first part हो गया मैं second part भी आपके सामने रख रहा हूँ जदी यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें